Good morning students, standard fifth, subject Hindi. हमने लास्ट वीडियो में क्रिया शब्द के बारे में पढ़ाई की थी, तो आज हम दूसरा ही उसी प्रकार का एक व्याकरण है वो सीखेंगे। तो पहला page number text book page number 68 open करो। तो आज हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है विशेषण और साथ साथ में संज्ञा। तो संज्ञा और विशेषण ये दोनों में पहले डिफरेंट क्या है? तो संज्ञा मीन्स एक प्रॉपर नाम दिखाता है, वो है संज्ञा। और विशेषण का मतलब होता है कि विशेषता दिखाना, कि जो कोई भी वाक्य होता है उसमें से मेन विशेष, वो वाक्य में विशेषता क्या है वो हमें ढूंढना है। तो यहाँ पे पहले हम एग्जाम्पल देखेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। यहाँ पे क और यहाँ पे ख। अब यहाँ पे आप अंडरलाइन भी देखते जाइए, पहले मैं आप लोगों को रीड करके दिखाती हूँ। फर्स्ट है, मनोज ने गाजर खाया, टोकरी में शकरकंद है, घोड़ा दौड़ता है, गाय चरती है, लड़के पढ़ते हैं, गिलास में दूध है। अब यहाँ पे गाजर, शकरकंद, घोड़ा, गाय, लड़के और दूध, ये क्या है सब? ये जो है वो शब्द नाम दिखाते हैं, यानी कि वो संज्ञा है। जो नाम प्रॉपर उसका नाम होता है वो है संज्ञा। अब यहाँ पे ख पे देखेंगे हम कि मनोज ने बड़ा गाजर खाया, टोकरी में मीठा शकरकंद है, काला घोड़ा दौड़ता है, सफेद गाय चरती है, तीन लड़के पढ़ते हैं, गिलास में थोड़ा दूध है। अब ये वाले सेंटेंस सेम यहाँ पे, लेकिन उसके अंदर एक शब्द ऐड किया गया है कि वो अलग विशेषता दिखाता है। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे हम कि मनोज ने बड़ा गाजर खाया, गाजर तो खाया लेकिन कैसा था वो गाजर? बड़ा था। तो यहाँ पे जो बड़ा है वो गाजर की विशेषता है। उसके बाद है टोकरी में मीठा शकरकंद है, शकरकंद तो है टोकरी में लेकिन कैसा है वो? मीठा है, यानी वो एक विशेषण है। काला घोड़ा दौड़ता है, घोड़ा तो दौड़ता है लेकिन कैसा घोड़ा? काला, तो काला है वो विशेषण है। सफेद गाय चरती है, गाय तो है लेकिन कैसे रंग की है? सफेद, यानी कि वो उसकी विशेषता है, विशेषण। तीन लड़के पढ़ते हैं, लड़के तो पढ़ रहे लेकिन कितने? तीन, यहाँ पे संख्यावाचक विशेषण है। उसके बाद एक गिलास में थोड़ा दूध है, दूध तो है लेकिन कितना है? कम, थोड़ा, ज्यादा, कितना है? थोड़ा है, तो ये है विशेषण। अब यहाँ पे देखेंगे हम कि संज्ञा शब्द की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते है। यहाँ पे संज्ञा देखी थी हमने, ये लड़के दूध, तो वो सभी के अंदर ऐसे विशेषता दिखाने वाले शब्द जो आ जाता है वो क्या बन जाता है? विशेषण बन जाता है। समझ में आ गया? तो ये था हमारा विशेषण, बहुत ही इजी है, इजी है ना? तो अब आप लोगों को मैं थोड़े सेंटेंस होमवर्क में दूंगी, आप लोग मुझे भेजना, ठीक है? नोटबुक में आप लोगों को मैं इस प्रकार के सेंटेंस भेजूंगी, आप लोग उसमें से मुझे विशेषण ढूंढ के बताओगे।